हेलो एवरिवान किस्समें टोर दे ओफिश्य यूटूब चैनल दे तोड़ा स्वागत है अज असी पुझाप टवार एक्जामिनेशन ले लेक्चर पंजवा देखन लगियां अपने पहले पच्छा लेक्चर नहीं की कित्ता सी अपने बेस सी कित्ते सी अपने जनरल एंट् पर दोष्णिक नहीं तोड़ में दसे आसी अज जसी स्टार्ट करन तो पहला लेक्चर कुछ डाउट सी बच्चा ने मैं दोकुद्व डाउट सी लिते ने जोकुद्व बच्चा ने डाउट सी मतलब की मोना दे लिते ने पहला ता बच्चा एक आरहा था कि कि नॉमिनल अधा डाउट सी बच्चा ने लिए टाउट नगेड़ लुकूल ठीक है कि डेबिट ओल्ट अलेट उल्ट सी सेल और गेंच वेगा थिक है फ्रेंट सी पर क्रेडिट सारे इंकमस अं गेंच वोंड़ेगे डेबिट डेडा होएगा उलेट सी सेल और क्रेडिट इदे पर जो जन्र रे टांजरे का लुए आपाने ही राटांचियन होग है। लिग जिए पर्टेट दानम नहीं आन्द करता है। इस बेंध़ नाब राग से तरत किलोट जिए लिए नोट कोड़ती ważne है। तू सेल अगाउंट डेटर कोण वोला जिसनों साने उदार दितता है मसला साने क्रेड़ ते उसनों पैसे दितते हैं उससे लैने है ता उसाधा डेटर होगा वह माल दितता आपने इसपोस करूं एमी ता एंट्रीइमी होगी इसे है डेटर यह है वो बच्चा ठीक सी अपनी जगा है बट जो आपार टांदेक्षिन का रहे हैं अकाउंट रसीवेबल है या उस पार्टी दा नाम आएगा तू सेल अकाउंट फुर सपार्टी दा सानु क्यों बता लगेगा जब डेटर अकाउंट सारे हैं तो डेटर ख युष करा हुआंगा जो आसी जिनना पढ़के हैं ना उधे बेसिक्स देए उपर एमसी की उसन सारे हैं अच्छे एमसी की उसे भी होगी तो अनु पता लगेगा तो उसे कित्ते स्टैंड कर रहे हूं क्योंकि जिया मैं तो अनु सारे दिन सारे वागड़ टोपिक्स करा ह मतलब तो आड़ी प्रैक्टिस की में होगी यह होजे कि मैं तो अनु ने लेक्चर बहा है तो अनु एमसी उसकरा हुआ यह ता कोई फैदा नहीं ना ना चल दे रहोंगे नाल बैलंस भी बनदा रहेगा तो आड़ी त्यारी भी उन्दी रहेगी कि मैं आना प्रैक्टिस भ पर देखन लगी है पहला कोशन है विच अकाउंटिंग कंसेप्ट से सैटिस्फाइदी वैलुइशन क्रेट की रिया क्रिटेरिया सुरी तब वैलुइशन नों आपकी में कमांगी है तब वैलुइशन उपर केड़ा कंसेप्ट लगेगा सोचो गोईंग कंसर्न रिलाइज कंसर्वेटिजम गोईंग कंसर्न लगेगा उने सीम्पल या बुच्छा वैसे उनने उसी यसे दास सकते हो यह लगेगा ए ओप्शन गोईंग कंसर्न बिजन तोड़ा लगाता चल दे रहना चाहिए तो आउसी वैल्यू नों कंपेर भी कर पाऊंगे रिलाइजिशन कोस्त मतला उसी इस्टोरिकल कोस्त होने जाएगी है मां क्लोजिं स्टोक विच्छ है मार्कीट दा या कोस्त विच्छेवर इस लेस वह आपां कंसर्वेटिजम मेथड विचे देख्या थी ठीक फ्रेंड्स उर्य ए ओप्शन आ लेगा अगला है दिवाली एडवांस किस्त जो अपने बिजनस लिए अपना खर्चा कार रहे हैं दे टू डे भी हो सकत है युँँ सैलरीस वेजीस एस्ट ख्रेद्यान तो बावस दा मंटेन कर रहे हैं खर्चा उसनुन रेवनिक्स पनिचर कहन दी है जो बिजनस लिए यूसफूल है क्याप्टिलिक्स पनिचर जो हुएep कर देफ्स लिएफेफरेवन ekस्पनिचर इदिन अध तिना दो ने कोई मिल नीख खांदा अ इदिना तिना धा कोई मिल खांदा कोई भी तिरह गोवनिक्स नहीं है बिजनस से ना र्लेटेड नहीं है ठीके फरेंट्स उस्तो बाद ता परसैस आज परिकोर्डिं सावगापूरा प्रोस्स ऐमने परकोर्डेंटियर फीर जनुनना कि अवे रिगोड़ करते है रगाइशन गश्टब चप्रांछों कांपा रेकोर्डियर काउ इसंद प्रोड जारा वैड्य कॉषेप्ट ए टेकोर्ड गॉलेस्थान अगला कोश्यन है, रोहित केरिंग ओन रियल स्टेड बिजन सोल्ड पीस फॉर पीस फॉर प्रोड और कोस्के नहीं है मतलब उने कहना चाहरे है कि जीड़ा उसने लेंड़ पीस विच्चे है ता उन चाक करोड चे बाट उसी को साड़ी तीन करोड है तो किस तरहां दा निच्चर है एडी टांजेक्शन होई किस तरहां दी निच्चर है तो ये प्रोफिट ओन सेर किता जाएगा कि ये जाएगा किए अब ट्रांस्वर्ट एक अब दाइगा अ निच्चर है टांस्वर्ट है कि एक तर जाएगा रिविन्यू एगा transfer to general reserve जाएगा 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 रेविन्यू एड ट्रांस्वर टू पी एलंड एक तरना रेविन्यू है अपने सेल कित्थे को लेंड ओ रेविन्यू है अपना अपना कोई भी सेल कर दें ओ रेविन्यू है अपना युर्ण होट तरहों जाएगा स्षेल प्रॉफित के conveyorying और फिल्स फानेंश्न MIN फीर्चित कर दाना है ट्रुफित जाएग्ट and presentation of classified data systematic analysis of the record data methodical classification of data given in financial statement यह होएगा, यह option explain of meaning उस meaning दसेगा financial statement data ते उद्धा importance दसेगा in financial statement वीच उसनो कहने एंटरपेशन यह option आजेगा ठीके फ्रेंट्स next question आजेटर पर्चेस किता गूट्स उसने 25 लाग दे, 70% अँटेड़े उन्ने सोल करते इस साल वीच पहले पर्चेस किते गूट्स माल खेद्या 5 लाखे ना, 5 लाखे दा 7% उन्ने सेल करता 7% उन्ने सेल करता ता साज आन्त वीच जरो उन्ने वेल्यू लाई गूट्स थी, बंदी बंजाई आर्च उन्न पर चत्य लाती, तो उसने केड़े कंसेप्टों उन्ने वायलोटीट कितता है वायलोटीट कितता है, मतलब मनी मायरमेंट कंसिस्टेंसी कंसिस्टेंसी कंसरवेटिजम केड़ा होएगा सोचो यह होएगा कंसरवेटिजम उसे सुझने क्या सी, यह यह एक्चिल वैलू है वह ही लग दिया यह यह लेस होएगी market value or cost value whichever is less ओ ही amount लगेगी गोरे बच्छ अत्र यार नहीं लगेगी पंजाय यार ही लगेगी ठीक है friends which of the following is wrong all real and personal account are transferred to balance sheet nominal accounts are transferred to PLN account all real and personal account transfer to balance sheet बिलकुल ठीक है बिलकुल पंजाय आपके nominal account है transfer to PLN account हो सारे खर्चिया है तो इंकम्स है गेंस है वो सारे PLN account चीजानगे profit and loss account जीचे तो आनमें 10 आशी debit expenses पहन दे क्रेडिट इंकम्स पहन दी है ready account तो gross profit आगे निकल दा है ओ क्रेडिट ये जान दा है each account is opened separately in ledger ओ तो सही है आपना कि आपना लेजरी चे आपनी कर दी है account नू उरे गया था rent इस है personal account outstanding rent इस है nominal account ओ रेंट पर्सनल कीम्स हो गया rent इस है nominal account है outstanding इस चलो में nominal है outstanding rent इस हो खड़े आले rent इस तब personal account की में हो जेगा नहीं है न तब D option आ लेगा dash is the root cause for financial accounting social accounting ये हो नहीं सकती stewardship accounting इस सोच्चे तुस्री management accounting नहीं financial accounting निकल कर रहे हो management accounting अपने आप जी accounting है home resource accounting बिल्कुल नहीं money-meyer दा concept आप लगजेगा हो रहे ता money-meyer दा ये कहन दा कि money term चोने चेए home resource accounting कित हो जागी यह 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 होज़िगा the provider of the business is treated as a character for the capital introduced by him due to the money-meyer concept cost concept entity concept dual aspect concept दस्टू केड़ा लगएगा money-meyer मेंट थोड़ा आजेगा इस्चे उन्हें statement पढ़ा दो सी त्यानल cost भी नहीं आ सकता dual aspect भी नहीं आ सकता debit rate की थे उरे के गल्ल होगी यह उरे उरे आगया business entity concept उसे एक ना चाहर है कि जीड़ा मालक है business दा उज़ा उधारी है business दा अपने business दा okay business लगए चीज है तो अन्वाज़ा अच्छा सी business entity concept वीच बंदे दी अपनी life है अपने खर्चा सबको जी अलग है business अलग है तो प्रोपाइटर दी life अलग है यह लग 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 चीज़ा है तो उदेले क्राइटर ही कर वाँगे जोद आपको वी business कर दें था business से बहावत आपने सारी देखनी हुंदी है परसन दे बहावत नहीं देखनी हुंदी ठीक है friends उरे सी option लग जेगा business entity concept ता अग यह आपका देख़ेए fixed assets are held by business for मुझेटे fixed assets है for business लेई ओ की है सोचो आपका जड़े fixed assets है वो का देली हुंदे आपका ने converting into cash चुकले cash ले हुंदे generating revenue resale none of the above उरे आ रहेगा generating revenue तो revenue क्रेट करने दी ता हुंदा fixed assets थाड़ी helpful ता हुंदे ता हुंदे ता हुंदे ता हुंदे अगला question है which account concept specify the practice of creating closing stock to the trading account which accounting concept specify the practice of crediting closing stock in the trading account अपने closing stock नू केड़ा counting concept येड़ा specify करते है कि येड़ी आपने trading account चेक रेडिट करना हुंदा है कि ले closing stock नू पाणा हुंदा है किड़ा account केंदा है course account केंदा है realization account केंदा है going concern केंदा है matching केंदा है इस concept लगेगा matching going concern realization को ता कोई मतलब नहीं है closing stock आपने पाना है matching करनी है expenses पाने है ते income से पानी है matching concept विच उस साल ने closing stock ता पाऊंगी पाऊंगी पाऊंग ना चीना पकाया बच्च के हैं ठीक है friends अगला question देखे दिया है amount spent to increasing the earning capacity is a dash expenditure अपैसा amount spent की चीजना साथी increase होजे earning capacity increase होजे वो केड़ा होएगा मैं तान अगे उप्र पड़ा आके आया सोचो थाड़ी earning increase होजेगी यह होजेगा capital expenditure जो आपका किसी fixed asset उपरा पैसे लगाने यहां तो साड़ी earning का बैसे क्रीज करना वससे तो हुंदा है तो साड़ा काम वादे गया साड़ एक machinery नहीं साड़ा आपका दो अगला कोशन आ गया 18 कोशन है चेंज इंदा capital account और प्रोपाइटर में अकर ड्यूटू चेंज इंदा capital account और प्रोपाइटर में अकर ड्यूटू किदे करके उधी capital चेंज आंदा है सूचो profit earned loss incurred capital introduced all of the above असोचो कि ने प्रोफिट करके भी हो सगता है लोज इनकरन करके भी हो सकता है capital इंट्रिदूस करके भी हो सगता है ता all of the above option लग जेगी कोई पुझीप आई अपने कोई प्रोफिट हो गया ताम ही हो सकता है वद्देगा ठीक फ्रेंट्स अगला कोशन है consistency of with reference to application application of accounting procedure means सोचो ए ओप्शन है all companies in the same industries should use the identical accounting procedure सेकेंड ओप्शन है income and assets have not been overstated accounting methods and procedures shall be followed uniform basis year after year any accounting method can be followed as per convenience यह तकलता है कोई में थोड़ा फोलो का लोंगे इस्ट लगेगा C option लगातार दिया लगार फिन अपने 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 कुल केड़ी statement सही लगेगी year by year by after अपने यूनिफों बेसी से विच उस procedure उस method नों follow कर दे जाऊंगे ठीक है friends अगे आ गया इफ वेजिस आर पेट और for construction of business premises dash account is credit किस account नों पाग्रेडिट करांगे त्यकिस अपने खरचा पेए अपने अपने उसे वेजिस लिखती हैं सी साड़ेगों की आया वेजिस सी साड़ियां वेजिस आउंट डेबिट नों पाग्रेडिट लागया होरे debit all expenses debit all expenses credit all income and gains all expenses and losses debit all expenses and losses ता उरे खर्चा होया ता पर वेजिस काऊंट डेबिट हो जेगा to cash ता उरे जेड़ा क्रेडिट की होयेगा cash c option लागया अपना तरे डेबिट की होया वेजिस हो में रिस्वर्स विल नोड़ अपिर इन दे बैलंशीट अक्रोडिंग तो तो यह आएगा money मेर कंसेप्ट है सिद्धा ही है यह तो अनों समझाना चाहिए होन तक तो कि money value होन दी है जित देखरके सान हो में रिस्वर्स अपन नहीं बैलंशीट दिखा सकते अगल चेस खाउंट रील है आउस्टेसडिकलना क्रोडिंग रेंट कि नहीं हो सकता को कि size nominal अकाउनट है वेङह में पर्सनाल हैं Осaire है डिप्रेजद रीप्रेज इन ब्रेजच्छ आए говорю? आउट्सेंडिंग रेंट रेंट थे आउट्सेंडिंग रेंट ची बहुत फरक है अपनों पे नहीं किता है खर्चा तो आउपर काउंटिंग रूल पड़ा इसने उसे जाके देखिए हूँ ठीक है फ्रेंट्स ता इस त्विच शाद उपर मैंने किते नोमिनल ना कहा देता होगे जैब उपर जाके देखिए अँँदिखना पड़ा है उपर जाके देखना पड़ा है एक कोश्चन जिते तो अनको रफ्यूजन ना हो जावी श्याव तो मैंने नोमिनल ता नहीं कहात तो तो उपर किते तो उपर लगे ना कि मिझे नोमिनल आउट्सेंडिंग रेंटर मैंने नोमिनल कहा है तो परसनल चाहेगा कोगे पढ़के आया उपर ठीक है फ्रेंट्स चलिए अप आगे आपके आपके कुश्चन देसी आ रहा है अब जो वैल्य ओफ गूड्स विड्र और भाइ प्रवाइटर फो इस परसनल यूजट बट मोटिट घंग अपके अपड़ेंग व्या परचियस हाँट जिए उप अपने परसनल यूसल लिए ना परसनल की वंद्या ध्रोइंग सों दिए द्रोइबिट तो इक ड्रोइंग साही है अरा को दोडिडोईंग होने आप आ यूरे देखो llevीनेंस आंडिटी कंसरेप्ट लाग वी रहा है क्योंकिthought आ लाग है सोचो क्योंकि वेवेक्षए बंद असरी आर्डट कुरमनेन ने अकाव लाग रहा है एकश्णीड़िरेंट्स current asset है, loose tolls, tangible fixed asset, outstanding expenses, current asset, तोचो, good rate and tangible asset, साहिए है, sundry debtors, current asset, साहिए है, loose tools and tangible fixed asset, ठीक है, एई ही गलत है, D option, गलत है, D, पुरे, ओज जएगा, अपनो, D नू अपन चूस कराऊंगे, अगला कोश्यन है, MS Stansory Mart, will debit the purchases of Stansory Dash, हुन MS Stansory ने किया है, कि debit, मतलब कि, will debit the purchases of Stansory, Stansory नोने debit किता है, मतलब कि, उन्हें purchases कितने स्निश्री ने, तो किन्नो debit करेगा हूँ, उस स्निश्री दा ही बन्द है, उरे आपा स्निश्री अकाउंट नोने debit करांगे, ओ बिजनस दा खर्चा नहीं है, उरे जसी confusion हो जाए हो, उरे बिजनस दा खर्चा नहीं हो, और बिजनस इसनों नहीं देखेगा हो, जिए कोई बिजनस होर होंदा, तो उस दा स्निश्री दा खर्चा हो रहा है, तो उस देली खर्चा होंदा, यह तो अपना ही कम है, पर्चेसिस अकाउंट, रियल अकाउंट हो गया न, debit worth comes in, पर्चेसिस अकाउंट आजएगा, तो उरे पर्चेसिस अकाउंट आजएगा, उरे पर्चेसिस अकाउंट आजएगा, ठीक है, फ्रेंट्स, पर्चेसिस अकाउंट, कि अपनी अख्खा खुल के रखनी है कि आपका किस काल नूपा गाल करने लगे यहां अब अगला कोश्चन देख रहे हैं सी श्मोल आइटम्स लाइक पैंस्स पैंस फाइल्स एसेक्टराइ रिटन ओफ विदिन ए इयर अक्रोडिंग टू यह तौनमैं जो कंशेट सब्राइस और आइसे अज दस्यास यह तौनमैं materiality concept लगएगा consistency लगएगा consistency लगएगा sorry conservatism लगएगा realization लगएगा यह लगए है materiality जिसे तो नमाद अस्या सी कि total total value लेनी है जब materiality जिदेना इज़्दा कोई जारा फर्क नहीं पेंदा इनना खर्जना की प्रोफड पर फर्क पालेगा फाइल्स पेंसिल्स कुछ जारा फर्क नहीं पेंद वाला तम materiality concept लगएगा ठीक है friends business enterprise is separate from its owner according to ओगी कुश्चन आगे रहा हूं तो तो नहीं पता होएगा इज़ा मनों दस्रेंदी लोड नहीं इज़ा C option आ रहेगा business entity concept अगला कुश्चन है the policies of anticipate no profit and provide for all possible losses arises due to the concept of consistency disclosure conservatism matching anticipate profit anticipate profit नहीं अपने provide करना ता अपकी कमांगे और है conservative concept लगएगा ना इस चे क्यों लगएगा क्यों कि आइस्ट आप दिखानने है expenses आप सारे शो करने होंदे मगर जेड़ी income है वह आप होई करने होंदे जेड़ी सान्नों अगला वक्षन है according to the concept ता प्रोपाइटर सेस्ट इंट्रस्टों ड्रोइंग्स इंट्रस्टों ड्रोइंग्स कीए बीन से बंदे फर्क है ता और लगएगा entity concept और रस्टों पे करेंगे जो इक रोइक शूपर ठीक है फ्रेंट्स कोस्ट कंसेप्ट बेस्कली रेकिनाइस इस ओफ इस तो नोपता ही है इस्टोरिकल कोस्ट ठीक है फ्रेंट्स मार्केट बेल्यू लगेगा फिर मार्केट बेल्यू लगेगा बहुत लगेगा नन लगेगा सुचो मार्केट बेल्यू लगेगा फिर फ्रेंट्स लेस्ट होएगे ना मार्केट बेल्यू लगेगी मार्केट बेल्यू लगेगी डीने मार्केट ब्रीडी मार्का सुचो अधिसयो लगेगा फिर ल्यू लग है स्विक ब्रेंट्स लिघे ना उना यसेट सविक दरा होईगे क्यों लगेगा तो नवाज दास्युक्त का में अगे रेखो विच्व दा फोलिंग प्रवाइड दी फ्रेम्वार्क एंड अकांटिंग पॉलिस ओ डाइड दा फानेश्य स्टेट्मेंट ओफ डिफरेंट अंटरप्राइज इस बिकम कंपेरेबल मतलए इस तरहां दी केड़ी फ्रेम्वार्क ते पॉलिस देती है जिए नार फाइनाश्य स्टेट्मेंट ओव एंटरप्राइज कंपेरेबल लगे तोचो यह तुम्हें पड़ाया है जो से भी इसा उन्हें सब्सक्राइब पहली लेक्षा दुज्जिविच कंपेरेबल ला ठीक है फ्रेंट्स विच ओधा फॉलिंग फ्रेक्टर इस नोर्ट कंसिड़ेड़ वाइल स्लेक्टिंग पॉलिस जो आपका कॉंटिंग पॉलिस देख रहा हों था आपकिस चीनों नहीं ला सकते है आपका सोचो प्रुटेंस यह ता कंजर्वेटिश कंसेप्ट है सब चां या अकाउंटेंसी जो आपका पॉलिस स्टार्ट कर रहे हों यह उदो इस चीन तो देखी था मगर आपका कॉंटेंसी नहीं नहीं देखी था हाओ तो डू अकाउंटिंग वाला रूम नहीं तो सब नहीं पता ही है तो यूनिफॉर्म बेस है सब्सक्राइब कर रहे है तो अकाउंट एंसी होएगा इस तो दो कोई रोल नहीं है अग आपका देखी है डेबिट दी रिसीवर क्रेडिट दी गीवर इस नोन है इस तो अनुपता ही होएगा परसनल अकाउंट क्याश अकाउंट ही जा सोचो जसा सोचो नहीं लोगों नहीं सिद्धा ही लादो रियल अकाउंट ठीक है फ्रेंट्स अगला कोश्यन है Mr.X sold to Mr.Y ask Mr.X to keep the goods with him sometime Symbolic Delivery, Actual Delivery, Instructed Delivery none of these आताक आप इन नहीं करांगे इस दा अंसर मैंनों तुसी कमेंट चे देओ कोकि यह त अनमालेकर आया नहीं है तुसी इसनों सतर्च करें तुसी आप भी मेनत करें हो तुसी इससरु अंसरे स्ट्रु नन उनके लिए आयहीो ठीक है इस निए नेक्स लेक्चर चे एक्स्केहरे में करांगा ठीक है Friends ?? Thank You